Hello students, good morning. Today I am going to explain you chapter 15 national symbols of India. Bharat के नेशनल सिंबल्स कौन कौन से होते हैं? Tick the correct answer. What is the national song of India? India का नेशनल सॉन्ग कौन सा है? Vande Mataram. Number two, what is the national anthem of India? India का नेशनल एंथम कौन सा है? Jana Gana Mana. What is the national tree of India? India का नेशनल ट्री कौन सा है? Banyan. What are the three colours in the Indian flag? जो इंडियन फ्लैग है उसमें जो थ्री कलर्स हैं वो कौन कौन से हैं? Saffron, white and green. Which of the following is the national emblem of India? India का नेशनल एम्बलम कौन सा है? Ashok pillar, Ashoka pillar. What is the national animal of India? Bharat का नेशनल एनिमल कौन सा है? Tiger. Which colour in the Indian flag stand for peace? भारतीय जो झंडा है उसमें जो कलर दिया हुआ है शांति का प्रतीक है, वो कौन सा कलर है? White. What is the national fruit of India? और भारत का नेशनल फ्रूट कौन सा है? मैंगो। अब स्टूडेंट्स हम चैप्टर 16 करते हैं। चैप्टर 16 नेशनल बिल्डर्स। यहाँ पर कुछ पीपल्स दिए गए हैं जो हमारे क्या है, हमारे राष्ट्र को बनाने के लिए जिन्होंने योगदान दिया है, वो कौन कौन से हैं। नंबर वन है सरदार। मैचिंग करनी है, सरदार वल्लभ भाई पटेल के नाम से जाने जाते थे। नेताजी, नेताजी को हम मिलाएंगे सुभाष चंद्र बोस। नेताजी जो थे वो सुभाष चंद्र बोस के नाम से जाने जाते थे। लोकमान्य, लोकमान्य बाल गंगाधर। फोर है वीर, वीर को हम वीडी सावरकर से मैचिंग करेंगे। शेख, शेख को हम करेंगे अब्दुल्ला से। शहीद, शहीद है हमारे भगत सिंह। लोकनायक, लोकनायक के नाम से कौन जाना जाता था? जयप्रकाश नारायण। स्वामी, स्वामी के नाम से कौन जाने जाते थे? विवेकानंद। पंडित जवाहरलाल नेहरू। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान। मौलाना अबुल कलाम आजाद। महात्मा मोहनदास करमचंद गांधी। आचार्य विनोबा भावे। श्री अरविंद घोष। बाबा साहेब बी आर अंबेडकर। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर। बाबू जगजीवन राम। ज्ञानी जैल सिंह और मुंशी प्रेमचंद। वह हमारा chapter 17 prime ministers of India. Bharat के प्राइम मिनिस्टर्स कौन कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री हमारे प्राइम मिनिस्टर थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, मोहम्मद हिदायतुल्लाह, Indira Gandhi, Zakir Hussain, Morarji Desai, Chaudhary Charan Singh, Rajiv Gandhi, VP Singh, Chandrashekhar, PV Narasimha Rao, Atal Bihari Vajpayee, Giani Zail Singh, APJ Abdul Kalam, HD Deve Gowda, I K Gujral, doctor Manmohan Singh, Pratibha Devi Singh Patil, Narendra Modi. ये हमारे क्या हैं? प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं। अब है हमारा question number one, who had the longest tenure as prime minister of India? Bharat में सबसे अधिक लंबे समय तक प्राइम मिनिस्टर कौन रहे? Pandit Jawaharlal Nehru. Who had the shortest tenure as prime minister of India? Bharat पर सबसे कम समय तक प्राइम मिनिस्टर कौन रहे? Gulzari Lal Nanda. Who was the first prime minister of India? Bharat के पहले प्राइम मिनिस्टर कौन थे? Pandit Jawaharlal Nehru. Name the prime ministers of India who was assassinated while in office. Indira Gandhi. Name the only woman prime ministers of India. Indira Gandhi. Chapter 18, famous Indian women, प्रसिद्ध भारतीय महिलाएं। नंबर 1 है, her sons were Rajiv and Sanjay and she is the grandmother to Rahul. Indira Gandhi attained fame in 1966 by becoming the. Rajiv और संजय जिनके बेटे थे और राहुल की दादी थी इंदिरा गांधी जो थी वो 1966 में प्रसिद्ध हुई। किस लिए हुई? फर्स्ट वुमेन प्राइम मिनिस्टर के रूप में। Number 2, she was the first women to rule Delhi. Delhi पर प्रथम महिला शासक कौन थी? Razia Sultana. Number 3, Kiran Bedi who is now a political activist attained fame in 1972 by becoming India's first woman. Bharat की प्रथम महिला जिन्होंने 1972 में पॉलिटिकल एक्टिविस्ट रही किरण बेदी, वो किस रूप में विख्यात हुई, किस रूप में प्रसिद्ध हुई? Police officer of the IPS के रूप में। This lady became the regent of Ahmednagar and defended it against Akbar in 1595. Akbar से 1595 में लड़ी और अहमदनगर की रिजेंट में एक जो लेडी हुई वो कौन थी?
चांद बीबी। कौन थी? Chand Bibi. She acted as Radha, Radha का रोल किया in the Academy Award nominated, nominated film Mother India in 1957। 1957 में फिल्म मदर इंडिया जिसके अंदर उन्होंने अकेडमी अवार्ड प्राप्त किया, नॉमिनेटेड की गई, वो कौन थी? Nargis Dutt. This lady from Kerala almost won a medal at the Olympics in 1984। वह लेडी जो कि केरला की थी और उन्होंने ओलंपिक्स में एक मेडल प्राप्त किया 1984 में और एशियन लेवल पर पहुंच गई थी, वो कौन थी? PT Usha. Students, chapter 15, 16, 17 और 18 बुक में फिल कीजिए। Okay, thank you.